तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं चार बातें बताऊंगा। पहली बात तो ये कि राहु का गोमद रत्न और केतु का लहसुनिया रत्न कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं धारण करना चाहिए, अलग से दो तीन वीडियो बना रखी है, उसको देखो जाके। दूसरी बात ये कि किसी भी ग्रह का जो रत्न होता है ओनली एक काम करता है, उस ग्रह की पावर को बढ़ाता है। अगर वो ग्रह आपके अच्छा फल दे रहा है तो उस ग्रह का रत्न धारण करने से उसके अच्छे फल बढ़ जाएंगे। अगर वो ग्रह बुरे फल दे रहा है तो रत्न धारण करने से उसके बुरे फल बढ़ जाएंगे। तीसरी बात ये कि शुक्र जहाँ बैठता है उस घर के अलावा अपने से साथ में घर को भी देखता है। जितने फल वो जहाँ बैठा है उस घर के देगा, उतने फल ही वो जहाँ देखेगा उस घर के भी देगा। चौथी बात ये कि शुक्र का रत्न कैसे धारण करना है, कौन सी विधि से, वो आपको मैं वीडियो के आखिर में बताऊंगा। तो अब बात करते हैं कि mithun lagan की कुंडली में शुक्र का रत्न कौन से घरों में धारण करना चाहिए या नहीं। तो देखो जी, शुक्र इस कुंडली में दो घरों का मालिक होता है। एक तो ये पांचवें घर का मालिक होता है, पांचवा घर यानी कि संतान का होता है, पढ़ाई का और बुद्धि का। और शुक्र बारहवें घर का भी मालिक होता है। वैसे इसे देखो जी, क्योंकि ये पंचमेश है, इस कुंडली में योग कारक है, इसकी वजह से इसे बारहवें घर का दोष नहीं लगेगा। लग्नेश बुध का मित्र है। अगर किसी का शुक्र पहले घर में बैठा है, पहला घर बुध का है, मित्र राशि है, यहाँ पे बिल्कुल सौ में से सौ परसेंट अच्छे फल देगा। संतान का सुख अच्छा देगा, जहाँ तक पढ़ा लिखा होगा बुद्धिमान होगा, जहाँ तक वो सुंदर बनाएगा, सेहत अच्छी रखेगा, पत्नी को सुंदर बनाएगा, हजारों अच्छे फल देगा। यहाँ पे आप बिल्कुल इसका रत्न धारण कर सकते हैं। अगर किसी का शुक्र दूसरे घर में बैठा है, चंद्रमा घर में बैठा है, यहाँ पे भी देखो जी, क्योंकि धन संतान उठ के चली गई धन के घर में, तो संतान होने के बाद धन लाभ होगा, संतान भी धनी होगी, पढ़ाई के लिए अच्छा है, बुद्धि के लिए अच्छा है। यहाँ पे भी धारण कर सकते हैं, लेकिन तभी धारण करें अगर आपका शुक्र यहाँ पे एक जीरो डिग्री, एक डिग्री, दो डिग्री, अट्ठाईस, उनतीस डिग्री या अस्त बैठा है, तभी आप धारण करें। अगर वो पहले से दस से लेके बीस डिग्री के अंदर बैठा है फिर धारण ना करें, क्योंकि देखो जी, रत्न मैंने क्या बोला, उस ग्रह की पावर को बढ़ाएगा। अगर वो पहले पावर अच्छी लेके बैठा है तो रत्न धारण क्यों करना, थोड़ा सा नुकसान भी देगा, क्योंकि धन खर्च का स्वामी है तो धन भी खर्च यहाँ पे होगा। तीसरे घर में बैठा है, सूर्य का घर है, यहाँ पे भी देखो जी कंडीशन वही है। अगर आप धारण करना चाहते हैं, अगर अस्त बैठा है यहाँ पे, अगर आपका सिर्फ एक कंडीशन है, या अगर यहाँ पे अस्त बैठा है जहाँ जीरो एक अट्ठाईस उनतीस डिग्री का बैठा है फिर धारण करें, या राहु केतु के साथ बैठे, क्योंकि यहाँ पे देखो जी संतान के लिए अच्छा है। आपको अगर संतान का सुख चाहिए, पढ़ाई के लिए अच्छे, जो ज़्यादातर पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए भी बेनिफिट देगा, क्योंकि पाँचवें अगर पढ़ाई का भी मालिक है, बुद्धि के लिए अच्छा है। लेकिन अगर डिग्री अच्छी लेके बैठा है फिर धारण ना करें। यहाँ पे बैठा है धारण बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि नीच राशि है, चौथा घर है माता मकान वाहन का। अगर यहाँ पे किसी का शुक्र बैठा है तो माता के सुख में कमी करेगा, माता को बीमार कर देगा, एक्सीडेंट करवा देगा, वाहन से एक्सीडेंट करवा देगा, मकान वाहन के सुख में कमी कर देगा, हजारों खराब फल देगा। यहाँ पे वैसे भी किसी का बैठा है रत्न धारण नहीं करना, ओनली उसका करना भी है तो उसका दान करें, शुक्र की वस्तुओं का दान किया करें, शुक्र का लाइफ टाइम शुक्र कवच का पाठ करें।
अगर पाँचवें घर में बैठा है, देखो जी आंखें बंद करके धारण कर सकते हैं, क्योंकि अपना ही घर है, हज़ारों फायदे देगा। पढ़ाई के लिए अच्छा ज़्यादा बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा होगा, बुद्धिमान होगा, तेज़ दिमाग वाला होगा। और शुक्र जातक के प्रेम विवाह के भी योग लेके बैठेगा यहाँ पे। जिसने अपना प्रेम विवाह करना है वो भी धारण कर सकता है। बिल्कुल आप यहाँ पे धारण कर सकते हैं। ग्यारहवें घर को देखें, लाभ के लिए अच्छा है। यहाँ पे बैठा है, धारण नहीं करना, क्योंकि संतान का मालिक है, संतान को लेके कोई ना कोई दिक्कतें, पढ़ाई संबंधी परेशानियाँ, बुद्धि को भ्रमित करेगा। यहाँ पे बैठ के गुप्त रोग भी दे सकता है, शत्रु बढ़ाएगा, रोग बढ़ाएगा, कर्जा बढ़ाएगा। यहाँ पे धारण नहीं करना, करना है सिर्फ कवच का पाठ करना है और इसका दान वगैरह कर सकते हैं आप यहाँ पे। अगर शुक्र किसी का सातवें घर में बैठा है जो कि विवाह का है, देखो जी यहाँ पे भी फायदे देगा, प्रेम विवाह के योग बनेंगे, पत्नी को सुंदर देगा, बनाएगा। लेकिन शुक्र अगर किसी का यहाँ पे दस डिग्री से लेके बीस डिग्री के अंदर बैठा है, फिर धारण ना करें। अगर वो जीरो एक अट्ठाईस उनतीस डिग्री का बैठा है, फिर आप धारण कर सकते हैं, यहाँ पे आपको फ़ायदा ही देगा। शुक्र अगर किसी का आठवें घर में बैठा है, यहाँ पे धारण नहीं करना। संतान उठ के चलेगी आठवें घर में, संतान को लेके दिक्कतें परेशानियाँ लाइफ टाइम रहेंगी, पढ़ाई संबंधी दिक्कतें आएंगी, बुद्धि को भ्रमित करेगा, गुप्त रोग अवश्य देगा, पत्नी को बीमार करेगा, हजारों नुकसान है। अगर यहाँ पे भाई बैठा है, रत्न दान नहीं करना। रत्न क्या करेगा, मैंने अभी क्या बोला कि रत्न ग्रह की पावर बढ़ाएगा, तो रत्न दान कर लिया क्या होगा, पावर बढ़ जाएगी, तो क्या होगा, बुरे फल ज़्यादा मात्रा में मिल जाएंगे। करना है ओनली यहाँ पे दान करना है इसका, और इसका कवच का पाठ करें। और आगे बात करते हैं, देखो जी शुक्र अगर किसी का नवम भाव में बैठा है तो यहाँ पे भी आप दान कर सकते हैं। शनि का घर है जो कि शुक्र का मित्र है, संतान उठ के चलेगी भाग्य घर में, संतान के लिए अच्छा है, संतान भाग्यशाली होगी, संतान होने के बाद भाग्योदय होगा, संतान के लिए भाग्य के लिए भी अच्छा है, जातकों को भाग्यशाली बनाएगा। यहाँ पे भी हज़ारों अच्छे फल देगा, आप यहाँ पे भी धारण कर सकते हैं। यहाँ पे उच्च का बैठा है, यहाँ पे भी देखो जी धारण कर सकते हैं, लेकिन मैंने क्या बोला था कि इसकी सातवीं दृष्टि भी होती है। अगर शुक्र यहाँ पे बैठा है तो यहाँ से इस चौथे घर को देखेगा, चौथे घर में नीचे राशि है, तो वही बात माता मकान वाहन को लेके कोई कोई दिक्कतें आएंगी। अगर यहाँ पे शुक्र आपका पहले ही डिग्री अच्छी लेके बैठा है, धारण ना करें। हाँ, अगर वो अस्त बैठा है फिर धारण कर लें, डिग्री, डिग्री कम है तब धारण करें, अगर डिग्री उसकी अच्छी है, ठीक ठाक है, धारण ना करें। अब बात करते हैं अगर किसी का ग्यारहवें घर में बैठा है, यहाँ पे भी आप धारण कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से अपने घर को देखेगा तो बुद्धि के लिए अच्छा है। देखो जी सबसे ज़रूरी क्या है लाइफ में, बुद्धि है। अगर बंदे की बुद्धि अच्छी है, दिमाग अच्छा है, तो अपने आप ही सफलता मिल जाएगी। पढ़ाई के लिए अच्छा है, संतान के लिए अच्छा है, तो संतान उठ के चलेगी लाभ के घर में, संतान आने के बाद लाभ होगा। अगर बारहवें घर में बैठा है, धारण ना करे, वैसे अपना ही घर है फिर भी धारण नहीं करना, फजूल के खर्च कराएगा, संतान को लेकर दिक्कतें आएंगी, पढ़ाई संबंधी, काम को बनाएगा बंदे को, जहाँ तक स्त्रियों के ऊपर धन ज़्यादा खर्च करने वाला होगा।
तो देखो जी, ये था फलादेश। और अगर आप अपनी मुझसे कुंडली दिखाना चाहते हैं, मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। ज्योतिष सीखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और shukra ka ratan पुरुष जो होते हैं हमेशा राइट हैंड की इस फिंगर में दान कर सकते हैं और इसे पहली फिंगर में भी दान कर सकते हैं। वो कंडीशन होती है अगर इसमें जो स्त्रियाँ हमेशा लेफ्ट हैंड में धारण करती हैं, या इस फिंगर में या इस फिंगर में, चांदी में इसे धारण किया जाता है। शुक्र का जो रत्न होता है वो हीरा होता है, क्योंकि हीरा कई बार महंगा होता है, इसकी बजाय आप ओपल रत्न या वाइट टोपाज रत्न भी धारण कर सकते हैं। और इसके साथ देखो जी, कभी भी आपने सूर्य का रत्न धारण नहीं करना, चंद्रमा का रत्न धारण नहीं करना। इसके साथ आप बुध का पन्ना कर सकते हैं, शनि का नीलम कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ज्योतिष सीखना चाहते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें।